Hello students, uh, good afternoon. I welcome you on your very own YouTube channel MANOJ JANGIR CLASSES. Uh, so सबसे पहले जैसा कि आपको पता है कि uh, यहाँ पर हम इसके दो पार्ट जो features, problems and policies of agriculture है, इसके दो पार्ट्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं, समझ चुके हैं। आज की क्लास में हम बात करेंगे green revolution meaning, merits and demerits की। तो इसके अंदर क्या-क्या सारी चीजें हैं, let's talk about all of these things students. तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारे पास आता है green revolution in India. So अगर इसकी बात करें तो after the independence to 1965-66 Indian agriculture remained in tradition, traditional in nature. मतलब पुराने जो तौर तरीके थे उसी से जो है एग्रीकल्चर यहाँ पर होता था। India tried to increase its productivity. India ने काफी बार कोशिश की इसकी प्रोडक्टिविटी, अपनी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने की by relying on traditionally and locally available resources. जो ट्रेडिशनली मतलब लोकली अवेलेबल और ट्रेडिशनली अवेलेबल जो रिसोर्सेज थे उनकी हेल्प से इंडिया जो है लगातार ट्राई करता रहा कि, uh, you know it would be able to increase its, uh, productivity. Till nineteen sixty, uh, sixty five sixty six India was an importer of food grain. India जो है फूड ग्रेन्स का इंपोर्टर था। और since the mid sixties traditional agricultural practices are gradually replaced by modern and new practices in India. धीरे धीरे slowly and gradually we had observed कि, अ, जो ट्रेडिशनल, अ, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस थी वो रिप्लेस होने लगी मॉडर्न और न्यू प्रैक्टिसेस इन इंडिया, नई प्रैक्टिसेस जो है वो आने लगी। इसके बाद हम बात करते हैं students meaning of green revolution. Green revolution की बात करें तो यहाँ पर जैसा कि मैंने दिखाया हुआ है कि, अ, let me show you कि GREEN REVOLUTION की अगर हम बात करें तो ग्रीन का मतलब होता है क्रॉप्स और रेवोल्यूशन का मतलब होता है सब्सटेंशियल राइज, यानी कि जब क्रॉप्स में एक सब्सटेंशियल राइज, एक स्पर्ट राइज आपको दिखाई दे तो उसको हम GREEN REVOLUTION बोलते हैं। यहाँ पर डेफिनेशन दी हुई है GREEN REVOLUTION की कि green revolution implies large increase in agricultural production due to new agricultural strategy. जब न्यू एग्रीकल्चरल स्ट्रेटेजी की वजह से चेंज होता है, प्रोडक्शन इंक्रीज होता है मैनीफोल्ड टाइम्स, उसको हम बोलते हैं GREEN REVOLUTION. GREEN REVOLUTION को हम दो फेजेस में पढ़ सकते हैं स्टूडेंट्स। अगर आपको यहाँ तक ये सारी चीजें समझ में आ रही हैं तो मुझे कमेंट में कमेंट करके जरूर बताएँ, यस सर लिखकर जरूर बताएँ। आ, यहाँ पर इसके बाद बात करते हैं कि GREEN REVOLUTION जो है ये दो फेजेस में हम इसको पढ़ते हैं। पहला फेज जो नाइनटीन सिक्सटीज एंड सेवेंटीज, और दूसरे फेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सेवेंटीज और एटीज के फेज में हम इसको पढ़ सकते हैं।
तो, uh, mid seventies and mid eighties, first phase था mid sixties and mid seventies. तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं क्या लिखा हुआ है, देखिए साइड में यहाँ पर लिखा है green revolution started happening in India in the year 1967-68। In this, uh, period food grain production increase nearly 25%, जो एक बहुत बड़ी बात होती है स्टूडेंट्स कि हमारा जो फूड प्रोडक्शन है, फूड ग्रेन प्रोडक्शन है, इंक्रीज हुआ ऑलमोस्ट 25% से। और उसके बाद यानी कि 1967-68 के बाद जो है इंडिया जो है सेल्फ रिलायंट भी बन गया, सेल्फ सफिशिएंसी भी जो है वो इंडिया में आ गई देखने को मिलती है। जैसे कि स्टार्टिंग वाली स्लाइड्स में as you all can see कि मैंने बताया था कि यहाँ पर जो है 1965-66 तक इंडिया जो है एक इंपोर्टर हुआ करता था, जो, अ, उसके बाद हम जो है यहाँ पर सेल्फ रिलायंट बन गए। इसके बाद बात करते हैं स्टूडेंट्स की फेजेस की, हमने बात की GREEN REVOLUTION के, तो अगर फर्स्ट फेज की यहाँ पर बात करते हैं तो फर्स्ट फेज में हमें पता लगता है कि its impact was restricted to wheat growing states, uh, like, uh, Punjab, Haryana, Andhra Pradesh and Tamil Nadu only. तो इसको मैं, uh, जो है यहाँ पर, uh, you know आप हैप्ट करके इसको पढ़ सकते हैं, H P A T, H for Haryana, A for Andhra Pradesh, P for Punjab and T, T for Tamil Nadu. तो हैप्ट करके आप इसको जो है, अ, ध्यान में रख सकते हैं। सो, इसके बाद अगर हम लोग बात करें, ये फर्स्ट फेज था जिसमें सिर्फ मेनली फोकस किया गया वीट पे, बाकी सारी कमोडिटीज पे इतना ज्यादा, बाकी सारी कमोडिटीज कह रहा हूं, बाकी सारी क्रॉप्स पे, अ, जो है इतना ध्यान नहीं दिया गया। सेकंड फेज में it spread to large number of states and benefited more crops. कुछ और क्रॉप्स बेसिकली राइस वगैरह भी इसमें इंक्लूड कर लिया गया, और भी काफी सारी क्रॉप्स थे, लेकिन जितना वीट और राइस में जो चेंज देखने को मिला उतना कहीं पर भी किसी और क्रॉप्स में देखने को नहीं मिला। Key pointers about green revolution, आपको पता होनी चाहिए ये बातें कि it started happening in India in the year 1967-68, दो फेजेस में स्टार्ट हुआ, mid sixties, seventies and second phase start हुआ mid seventies and mid eighties. Nobel laureate doctor Norman, uh, Borlaug developed H Y V S यानी हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, जिनका अनदर नेम है मिरेकल सीड्स। मिरेकल सीड्स भी इन्हें बोलते हैं। मैक्सिको से ये बिलोंग करते थे, तो उन्होंने जो है इनको डेवलप किया मिरेकल सीड्स को। एम एस स्वामीनाथन, आपको पता होना चाहिए that M S Swaminathan is regarded as the father of green revolution. M S Swaminathan को फादर ऑफ GREEN REVOLUTION बोला जाता है। और GREEN REVOLUTION जो है, जितने भी आजकल जो लैंड मतलब जितने भी चेंजेस आए हैं प्रोडक्टिविटी में, that is because of green revolution. Students, अगर GREEN REVOLUTION नहीं होता तो प्रोडक्टिविटी इंडिया की इतनी ज्यादा अच्छी बिल्कुल भी नहीं होती।
Let's talk about the another point student. सबसे पहले बात करें substantial rise in crop productivity, features और MERITS OF GREEN REVOLUTION की बात कर रहे हैं कि क्या-क्या मेरिट्स या FEATURES जो हैं GREEN REVOLUTION के हैं। हमारी जो है क्रॉप प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई, सब्सटेंशियल राइज हुआ उसमें, यानी कि लगातार साल दर साल हम लोगों ने क्रॉप प्रोडक्ट, क्रॉप में, क्रॉप की प्रोडक्शन में, प्रोडक्टिविटी में इंक्रीज देखा। Substantial rise in area under cultivation, जिसको एक्रिएज बोलते हैं, जो एरिया अंडर कल्टीवेशन था वो भी इंक्रीज हुआ। कितना इंक्रीज हुआ ये हम आगे पढ़ेंगे। Shift from subsistence to commercial farming, subsistence farming से फार्मर्स जो है कमर्शियल फार्मिंग की तरफ शिफ्ट हुए। Change in farmers outlook, farmers के आउटलुक में भी चेंज आया, जो उनका you know view था, व्यू पॉइंट था, उसमें भी जो है चेंज आया। Self sufficiency in food grain, increase in marketed surplus and buffer stock, ये कुछ चीजें हैं जिनकी हम बात करते हैं यहाँ पर। तो let's talk about the very first point. अगर यहाँ पर बात करें student, substantial rise in crop, crop productivity, मतलब क्या है कि क्रॉप प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई manifold times due to green revolution after a long period of stagnation in Indian agriculture. Indian agriculture में बहुत लंबे टाइम से एक स्टैग्नेशन था, एक जो है एक, एक, एक ही रेट पे जो है प्रोडक्शन बढ़ रहा था, लेकिन GREEN REVOLUTION की वजह से क्या हुआ? GREEN REVOLUTION की वजह से स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारी क्रॉप प्रोडक्टिविटी बढ़ी। जैसा कि आप देख सकते हैं 1951 में वीट की जो प्रोडक्टिविटी थी 660 केजी पर हेक्टेयर थी 1951 में, जो इंक्रीज होकर 3408 केजी पर हेक्टेयर हो गई। राइस की जो प्रोडक्टिविटी थी 665 थी 1951 में, जो इंक्रीज होकर two hundred and two thousand six hundred and sixty five जो है हो गई, ऑलमोस्ट मोर देन 3 टाइम्स जो है ये इंक्रीज हुई। अब मेज का जो प्रोडक्शन था पर हेक्टेयर, केजी पर हेक्टेयर, वो 704 था, 704 था, जो 1114 केजी पर हेक्टेयर तक इंक्रीज हो गया। So it was a very good thing, it was a very you know mind blowing thing for us कि इतना प्रोडक्शन जो है हमारा बढ़ा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। पहला पॉइंट समझ में आया? यस सर, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। कोई डाउट है आप वो भी जरूर बता सकते हैं मुझे, मैं आपको जो है कमेंट्स के थ्रू जो है आपके डाउट सारे क्लियर करता रहूंगा। FEATURES की बात कर रहे हैं, दूसरा फीचर, दूसरे मेरिट की बात करते हैं, substantial rise in area under cultivation, यानी कि जो आप जितने एरिया के अंदर प्रोडक्शन करते हैं वो एरिया अंडर कल्टीवेशन जो है वो भी इंक्रीज हुआ GREEN REVOLUTION की वजह से, जिसको हम एक्रिएज बोलते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं एक्रिएज बोलते हैं। हाई यील्डिंग वैरायटी टेक्नोलॉजी जो है, high yielding variety technology has reduced the time gap between sowing and harvesting of the crops, कि जो आप जो है सो करते थे और हार्वेस्ट करते थे उसके बीच का टाइम जो है वो रिड्यूस कर दिया, और केमिकल फर्टिलाइजर्स के यूज ने एलिमिनेट कर दिया द गैप ऑफ फैलोइंग, जो फैलोइंग का गैप था वो रिड्यूस कर दिया। यहां पर मैंने दिया हुआ है कि फैलोइंग क्या किसे कहते हैं students. Fallowing is the practice of leaving land uncultivated for some time To regain its fertility. जब लैंड को थोड़ी देर के लिए एक क्रॉप को प्रोड्यूस करने के बाद छोड़ दिया जाता है, इसकी, इसके फर्टिलिटी को गेन करने के लिए, उसको हम फैलोइंग बोलते हैं। तो पहले हुआ करता था, लेकिन क्योंकि आजकल केमिकल फर्टिलाइजर्स आ गए हैं, आप बहुत अच्छे तरीके से प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं with the help of high yielding variety technology. तो इसकी वजह से जो है the area under cultivation has increased as a result. और मैं आपको बताऊं कि यहां पर नंबर ऑफ टाइम्स जो क्रॉप हम सो करते थे वो भी बढ़ा, उसकी वजह से भी प्रोडक्टिविटी में इंक्रीज हुआ। एक्रीएज में तो इंक्रीज हुआ ही, साथ में प्रोडक्टिविटी में भी इंक्रीज हुआ। तो यहाँ पर जो एरिया अंडर कल्टीवेशन 13 करोड़ हेक्टेयर था 1951 में, आज के टाइम में वो 19 करोड़ हेक्टेयर यानी 19 करोड़ हेक्टेयर हो चुका है। फैलोइंग की डेफिनेशन नीचे लिखी हुई है, यहां पर आप देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। फार्मर्स ने जो है शिफ्ट करना स्टार्ट कर दिया सबसिस्टेंस, सबसिस्टेंस फार्मिंग से कमर्शियल फार्मिंग की तरफ। Subsistence farming is a farming in which, uh, a farmer, uh, you know, uh, does farming or produce or cultivate, uh, you know, uh, for to fulfill the self needs only or the family needs of a person or the family needs of the farmer only. यानी कि खुद की नीड्स को पूरा करने के लिए जब आप प्रोडक्शन करते हैं उसे सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं। On the contrary if you talk about commercial farming, तो कमर्शियल फार्मिंग जब आप मार्केट के लिए करते हैं, फार्म बिजनेस यानी बिजनेस वेंचर जब आप उसे समझने लगते हैं, तो the high yielding variety technology has increase the production and productivity of the crops undoubtedly. हमें पता है कि दोनों में ही चेंज आया and it has created market surplus with the farmers, कि मार्केट सरप्लस फार्मर्स के पास कुछ ना कुछ बचने लग गया, बचने, बचने लग गया तो मार्केट में सेल करने लगे, सेल करने लगे, देन, uh, उनको रियलाइज होने लगा कि they can earn a good amount of money from, uh, that kind of farming. और उनके मा-, जो है बेसिकली जो सबसिस्टेंट फार्मिंग किया करते थे अब वो शिफ्ट हो गया कमर्शियल फार्मिंग की तरफ, यानी कि मार्केट में बेचने लगे, पैसा आने लग गया और ज़्यादा प्रॉफिट, uh, जो है उन, वो जो है एक्सपेक्ट करने लगे और अच्छा खासा जो है, uh, जो है, uh, प्रोडक्शन उनका होने लगा। तो सबसिस्टेंस फार्मिंग से कमर्शियल फार्मिंग की तरफ शिफ्ट हो गए। Change in farmers outlook, farmers के आउटलुक में भी चेंज हुआ over a period of time. अगर आप देखें तो commercialisation of agriculture have brought a significant change in farmers outlook. Farmers के व्यू पॉइंट में भी, एटीट्यूड में भी चेंज आने लगा, जिस तरीके से सोचने समझने की जो, अ, एबिलिटी थी। Farmers have now started taking agriculture as a business venture instead of means to subsistence. जैसे मैंने बताया सबसिस्टेंस के सबसिस्टेंस फार्मिंग की जगह कमर्शियल फार्मिंग पे आने लगे, तो it, it change the outlook of the farmers as well. तो ये, अ, भी एक रीजन था, ये भी एक मेरिट था। फिफ्थ पॉइंट की बात करते हैं, self sufficiency in food grain production. हमने जब से ग्रीन रेवोल्यूशन हमारे यहाँ आया, आपको पता है पी एल फोर एट्टी के अंडर जो एक आप ट्रीटी कह सकते हैं या प्रोविजन कह सकते हैं, जिसके अंदर अमेरिका से हम लोग जो हैं वो वीट का इंपोर्ट किया करते थे क्योंकि हम, हम इतने सेल्फ सफिशिएंट नहीं थे। But in the second phase the green of the green revolution in mid seventies to mid eighties, the green revolution technology involving use of high yielding variety seeds spread to a large number of states and benefited a large variety of crops, especially wheat और राइस। यहाँ पर जो है ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से इन सारी क्रॉप्स का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ा और इसने इनेबल किया to achieve to, uh, enabled India to achieve self sufficiency और इंडिया जो है सेल्फ सफिशिएंट होने लगा, हो गया। इसके बाद बात करें in food grains, we no longer had to import food from America और एनी अदर नेशन नाउ। तो अब हमें अमेरिका और बाकी सारी कंट्रीज से जो है किसी भी तरह का इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं थी, even though right now we are exporting, uh, you know, uh, such kind of food grains. Increase in marketed surplus, market surplus हमारा इंक्रीज हुआ। So increase in market, uh, marketed surplus resulting in decline in price of food grain. जैसे जैसे प्रोडक्शन जो है ज्यादा होने लगा, मार्केट सरप्लस बचने लगा, सप्लाई uh, ज्यादा होने लगी, तो प्राइस ऑफ, uh, नेसेसिटी गुड्स या नेसेसिटी फूड ग्रेन जो है, नेसेसरी फूड ग्रेन जो है, उनका प्राइस भी नीचे आने लगा। A good proportion of the wheat and rice produced during the green revolution period available as marketed surplus was sold by the farmers in the market. As a result, the price of food grains declined relatively other items of the consumption to other items of the consumption. तो जो फूड ग्रेन के आइटम्स हैं वो कम होने लगे एंड इन ये जो है बेसिकली एक, you know, एक पॉजिटिव चीज थी लो इनकम ग्रुप्स के लिए who spent a large, spend a large percentage of the income on food benefited from this. अब इससे जो है उनको बहुत ज्यादा फायदा हुआ क्योंकि कम इनकम में ज्यादा फूड ग्रेन परचेज कर सकते थे, अपनी फैमिली की नीड्स को पूरा कर सकते थे। ये बेनिफिट हुआ हमें इंक्रीज इन मार्केटेड सरप्लस से। इसके बाद बात करते हैं बफर स्टॉक। अगर यहां तक आपको चीजें समझ में आ रही हैं स्टूडेंट्स, येस करना बिल्कुल ना भूलें। पॉइंट का नाम लिखिए, जैसे कि previous marketed surplus, yes sir और अंडरस्टूड सर जरूर लिखें। बफर स्टॉक की बात करते हैं। बफर स्टॉक में क्या होता है स्टूडेंट्स की, बफर स्टॉक मतलब excess stock, extra production which is there with the farmer और the country. So the green revolution enabled the government to procure sufficient amount of food grain to build buffer stock which could be used in hard times or times of shortage. जब कोई नेचुरल कैलेमिटी आ जाती है या शॉर्टेज हो जाती है, उस केस में हम बफर स्टॉक को यूज कर सकते हैं। तो buffer stock is the excess stock with, uh, with the government, which is basically procured by the government, purchased from the farmers, और उसको जो है हार्ड टाइम्स में या शॉर्टेज के टाइम पे हम यूज कर सकते हैं। These are the merits और features of green revolution students. I hope आपको ये सारे पॉइंट्स बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। समझ में आए हैं तो यस सर लिखकर बताना बिल्कुल ना भूलें। हम अगर अभी तक हमने बात की FEATURES की स्टूडेंट्स, तो जैसे मैं कहता हूं कि हर चीज के अपने फायदे होते हैं और अपने नुकसान होते हैं।
इसी तरीके से GREEN REVOLUTION के भी कुछ LIMITATIONS थी, GREEN REVOLUTION की भी कुछ, के कुछ DEMERITS थे। Let's talk about the demerit. सबसे पहले कन्फाइंड टू फूड क्रॉप्स, इसका इंपैक्ट सिर्फ फूड क्रॉप्स तक रहा। अनइवन स्प्रेड रहा, यानी कि सबको इक्वल फायदा नहीं मिला। इनइक्वालिटी अमंग फार्मर्स, फार्मर्स में इनइक्वालिटी रही। प्रोन टू पेस्ट अटैक, जो, अ, प्रोड्यूस होता है GREEN REVOLUTION में, वो, अ, पेस्ट अटैक उस पर, अ, होने का, जल्दी होने का खतरा होता है। अनडिजायरेबल सोशल इफेक्ट वो भी हमें देखने को मिले, और economic divide between rich and poor. तो ये सारे पॉइंट्स हैं, let's talk about them. First of all, confined to food crops. तो फूड क्रॉप्स के बारे में पढ़ते हैं students. The benefit of GREEN REVOLUTION has confined to food crops like wheat और राइस तक ही ये लिमिटेड रहा। On the other hand, there is no increase in the production of pulses and oil seeds and commercial crops like coffee, tea, jute, cotton, etcetera. तो इन सारे चीजों में कोई भी हमें इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिला। So the impact was very much confined to wheat and rice only. सिर्फ व्हीट और राइस में आप इसका इंपैक्ट देख सकते थे, बाकी सारी चीजों में आपको इसका इंपैक्ट देखने को बिल्कुल भी नहीं मिला। Then we are having uneven spread. Uneven spread यानी कि the impact of GREEN REVOLUTION, जो इंपैक्ट हुआ GREEN REVOLUTION का, जो पॉजिटिव बेनिफिट हुआ, has not been equal across all the regions. कुछ रीजन्स में ये ज्यादा था तो कुछ रीजन्स में कम था। For example, substantial increase in the, uh, increase can be seen in Punjab, Haryana, Maharashtra, Tamil Nadu. तो इन स्टेट्स में इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट देखा जा सकता है, over a long period of time देखा जा सकता था। ऑन द कॉन्ट्रेरी, जो बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और ईस्टर्न यूपी में इसका इंपैक्ट जो है कंपेरेटिवली इनसिग्निफिकेंट था, and you can say it was very low in case of Bihar, Odisha, Madhya Pradesh और ईस्टर्न यूपी में इसका इंपैक्ट जो है बहुत लिमिटेड था। So that was one of the limitation students. Inequality among farmers, farmers के बीच में ये इनइक्वालिटी को इंड्यूस करता है, प्रमोट करता है। So one such risk was the possibility that it would, uh, increase the disparity between small and big farmers. जो small और big farmers हैं उनके बीच ये inequality को बढ़ाता है। Since only the big farmers could afford the required inputs, सिर्फ, uh, क्योंकि GREEN REVOLUTION में आपको मॉडर्न इक्विपमेंट्स चाहिए होते हैं, आपको हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स चाहिए होते हैं, आपको मशीनरी की रिक्वायरमेंट होती है, आपको इरिगेशन की रिक्वायरमेंट होती है, तो इन केमिकल फर्टिलाइजर्स हो गए, पेस्टिसाइड्स हो गए, तो ये सारे जो हैं, अ, स्मॉल फार्मर्स इन सारे चीज़ों को अफोर्ड करने में एबल नहीं होते हैं। So therefore reaping most of the benefits of the GREEN REVOLUTION. So only big farmers were getting the, um, benefits of GREEN REVOLUTION. In the first phase of, uh, In the first phase of green revolution, uh, approximately mid sixties to mid seventies, it benefited the farmers of the more affluent states such as Punjab, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Haryana. इन सारे स्टेट्स में जो है इसका इम्पैक्ट ज़्यादा देखा गया, जैसे मैंने पहले भी बताया। Further, the use of high yielding variety seeds primarily benefited the wheat growing regions only, यानी कि wheat growing regions को ही इसने ज़्यादा फायदा दिया और बाकी सारे रीजन्स को इतना ज़्यादा फायदा नहीं दिया ड्यूरिंग द फर्स्ट फेज। जो फर्स्ट फेज की हम बात करें तो प्रॉन टू पेस्ट अटैक, जैसा कि मैंने बताया कि the high yielding variety, high yielding variety crops were also more prone to attack by pests. Thus, the small farmers who adopted, uh, this technology could lose everything in pest attack. Pest attack में सब कुछ खो सकते हैं जो स्मॉल फार्मर्स हैं अगर वो ग्रीन रेवोल्यूशन के थ्रू प्रोडक्शन करते हैं। Next point, undesirable social effect भी आपको देखने को मिलते हैं। तो the popularity of green revolution has increased the use of farm machinery, which in turn lead to surplus labor. हुआ क्या कि ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से जो है मशीनरी वगैरह का यूज ज्यादा होने लगा, जिसकी वजह से जो एग्रीकल्चरल लेबरर्स थे उसका सरप्लस होने लगा, वो जो है अनएम्प्लॉयड हो गई। So that was the undesirable social effect students, जो हमने कभी सोचा नहीं था कि इस तरीके का इफेक्ट देखने को मिलेगा। Now big farmers, uh, now big farmers, ये दूसरा इंपैक्ट है। Now big farmers have found, now found it more profitable to cultivate land themselves. बड़े-बड़े फार्मर्स खुद ही प्रोड्यूस करने लगे, उन्हें लगा कि it's better to take the, uh, charge, uh, you know our self right now. So this has increase the problem of landlessness among poor farmers. Poor farmers की वजह से लैंडलेसनेस आ गई, टेनेंसी वगैरह को उन्होंने जो है, uh, जो है एक, that came to an end, और इसकी वजह से जो है फार्मर्स लैंडलेस हो गए। नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट की बात करते हैं students, economic divide between rich and poor. अब तक समझ में आया? कमेंट बॉक्स में यस सर लिखना बिल्कुल ना भूले। कीप ऑन रिस्पॉन्डिंग, आप रिस्पॉन्ड करते हैं तो पता लगता है कि आपको समझ में आ रहा है। So economic divide between rich and poor. So the green revolution has widened the gap between rich and poor farmers. Green revolution की वजह से जो रिच एंड पुअर फार्मर का जो गैप था इंक्रीज हुआ। कैसे इंक्रीज हुआ? इसकी वजह से वाइड स्प्रेड पॉवर्टी होने लगी, इंडेटनेस भी होने लगी और अपने पीक तक पहुंच गई। यानी कि यहां पर जो है एक तरीके से, अ, लोन ले लेके खर्चा चलाना, और अगर यहां पर ग्रीन रेवोल्यूशन है तो जो गरीब थे वो और गरीब हो गए, जो, अ, अमीर थे वो और अमीर हो गए। You can, uh, understand all these things, जैसा कि मैंने एग्जांपल दिया पीछे। Suicide among the farmers has also emerged as a serious threat for our economy. Suicides जो हैं बढ़ गए हैं, आपको पता है, अ, फार्मर्स कितने सुसाइड करने लगे हैं आजकल। लोन वीवर जो है एक रेगुलर प्रैक्टिस हो चुकी है हमारी। So these are the points on which we need to focus. हमें देखना चाहिए कि बेनिफिट जो है एक larger section of the society तक पहुंचे, रिच तक जितने पहुंचे उतने पुअर तक भी पहुंचे, एंड स्पेशली पुअर तक जरूर पहुंचे अगर हम जो है इकोनॉमिक ग्रोथ हमारी इकोनॉमी की देखना चाहते हैं। I hope यहां तक आपको लिमिटेशंस अगर समझ में आई हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके yes sir, understood sir, limitation लिखने के बाद बिल्कुल ना भूलें, so that I can come across कि आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई हैं। यहां पर ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Does India need another green revolution? क्या इंडिया को एक और ग्रीन रेवोल्यूशन की आवश्यकता है, रिक्वायरमेंट है? तो जवाब है yes. The gains of green revolution have started shrinking. जो ग्रीन रेवोल्यूशन के इंपैक्ट हैं वो श्रिंक करना हो गए हैं शुरू, जो है घटना शुरू हो गए हैं। लेवल ऑफ प्रोडक्शन, अब पॉइंटर्स की बात कर रहा हूं, level of production and productivity of Indian agriculture बहुत कम है as compare to other nation, जैसे कि Egypt, China, Japan, America, England. इनके अगर प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी की बात करें तो उनके कंपैरिजन में हमारी जो प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी है that is quite low students. समझ में आया? यस सर जरूर करके बताएं। Growth rate of agriculture sector is very low which in return impacts the growth of other sectors. देखिए, अगर एग्रीकल्चर सेक्टर की ग्रोथ कम रहेगी तो बाकी सारे सेक्टर जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर पर डिपेंड करते हैं उनकी ग्रोथ भी कम हो जाएगी। Next point, agricultural performance in India has been quite fluctuating. मतलब जो अनसर्टेनिटी है आउटपुट की, फ्लक्चुएशन होती रहती है, कभी कम प्रोडक्शन कभी ज्यादा प्रोडक्शन, इरिगेशन की फैसिलिटीज नहीं है हर किसी के पास। ये कुछ और पॉइंट हो सकते हैं स्टूडेंट जो आप यहां पर इंक्लूड कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। सीबीएसई का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है students, debate over subsidies to farmers की सब्सिडीज जो है फार्मर्स को दी जानी चाहिए हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स पर या नहीं दी जानी चाहिए। तो काफी लोग इसके फेवर में हैं, काफी इसके अगेंस्ट हैं। लेट्स टॉक अबाउट इट कि क्या सारी चीजें हैं। So the economic justification of subsidies in agriculture is at present a hotly debated topic, hotly debated question. It is generally agreed that it was necessary to use subsidi-, subsidies to provide an incentive for adoption of new high-yielding variety technology by the farmers in general and small farmers in particular. तो सब्सिडीज देना जरूरी है अगर आप चाहते हैं कि स्मॉल फार्मर्स उसको उस टेक्नोलॉजी को यूज करें, क्योंकि वो इतनी महंगी टेक्नोलॉजी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इसके opposite it is argued that there is no case for continuing with fertilizer subsidies, it does not benefit the target group and it is a huge burden of government finances. Government finances पे ये बर्डन है और टारगेटेड ग्रुप तक इसका बेनिफिट नहीं पहुंचा, पहुंचता, तो इसको एलिमिनेट कर देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए। उसके बाद कहते हैं but at the same time it is also argued that eliminating subsidies will increase the inequality. अगर आप सब्सिडीज को एलिमिनेट कर देंगे तो जो है इनइक्वालिटी आपको देखने को मिलेगी between rich and poor farmers and violate the goal of equity, और जो इक्विटी के गोल को वायलेट करता है। Uh, these experts argue that if subsidies are largely benefiting the fertilizers, uh, fertilizer industry and big farmers, कि यहां पर कहते हैं कि ज्यादातर ये जो है फर्टिलाइजर इंडस्ट्री और बिग फार्मर्स को इंपैक्ट करता है, तो इसको एलिमिनेट कर देना चाहिए। The correct policy is not to abolish subsidies, ये कंक्लूजन है।
कि आपको जो है सब्सिडी की जो पॉलिसी है अबॉलिश नहीं करनी चाहिए, but you need to take steps to ensure that only poor farmers enjoy benefits. आपको मेक श्योर करना चाहिए कि इसका बेनिफिट जो है सिर्फ केवल ओनली जो है पुअर फार्मर्स हैं सिर्फ उनको मिले। तो यहाँ ये सारी चीज़ें हैं, आप दोनों चीज़ें पढ़ सकते हैं कि एक तरफ हम जहाँ यहाँ मना कर रहे हैं कि बेसिकली देना चाहिए कि लोग ज़्यादा फैमिलियर हों और यूज़ करें इस टेक्नोलॉजी को, दूसरी तरफ कुछ लोग कहते हैं कि ये बर्डन है गवर्नमेंट फाइनेंसेस पे, कुछ लोग कहते हैं एलिमिनेट कर देना चाहिए क्योंकि इंक्रीज जो है इनइक्वालिटी को इंक्रीज करते हैं। तो यहाँ पर बेनिफिट जो है कहते हैं पुअर फार्मर्स तक पहुंचना चाहिए, we need to make sure that particular thing. Students, यहाँ पर ये जो चैप्टर है ये फिनिश हो गया है। कोई डाउट है आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आपके कमेंट्स का इंतज़ार है, आपके डाउट्स का वेट है। रोज़ाना नई नई चीज़ें करते रहते हैं आप लोगों के लिए, नई नई चीज़ें लेके आते रहते हैं कि आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए, समझा सकें, बता सकें और आपको आपके मार्क्स जो हैं सीबीएसई बोर्ड एग्जाम में एकदम हाई, हायर टू हायर, मतलब अपने पोटेंशियल के अकॉर्डिंग आप ला सकें, कोशिश है हमारी। तो अगर आप हमें अगर ये वीडियो समझ में आया तो इसको लाइक करना ना भूले, वीडियोस को, आपके लाइक्स की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं सोशल हैंडल्स पर, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर हमारा MANOJ JANGIR CLASSES के नाम से ही पेज है, आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इसी तरीके के और वीडियोस जो मंडे टू फ्राइडे 12 बजे, नेट 12 बजे आते हैं आपके पास, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं इसी तरीके के किसी और एजुकेशनल वीडियो में, जो होगा हमारा नेक्स्ट सेशन अब होने वाला है मंडे को। इसके क्वेश्चन आंसर सेशन भी मैं आप लोगों के लिए लेके आने वाला हूं स्टूडेंट्स। तो अगर आपको क्वेश्चन आंसर सेशन भी चाहिए, क्वेश्चन आंसर्स भी चाहिए, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep studying, keep learning, keep watching MANOJ JANGIR CLASSES. Stay home, stay safe. Thank you all of you.